नमश्कार दोस्तों सम्रिद्ध क्रिएशन में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपके लिए दो कलर का स्वेटर डिजाइन लेकर आई हूँ देखे हमने इसमें कुल 22 फंदे डाले हुए हैं 22 फंदे में ये 6-6 फंदे का साइड बॉर्डर बनेगा इसे 6-6 फंदे का साइड बॉर्डर बनेगा और बीच में जो 10 फंदे हैं उसमें हम दूसरी कलर से डिजाइन डालेंगे तो आएए दोस्तों देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है पहले फंदे को हमने उतार लिया दूसरी फंदे को धागा सामने करके हमने उल्टा बून लिया और फिर डबल धागा इस तरह से हम डालेंगे डबल धागा और हम सामने साइड से उल्टा बूनेंगे और पिछे दागा इस तरह से हीश देंगे और देखे चार फंदे ये बून गया और सामने धागा करके हम दो फंदे उल्टा बूनेंगे इस तरह से और उसके बाद हम यहाँ बीश के जो दस फंदे हैं इन में हम दूसरे कलर लगाएंगे यह धागा पीछे कर दिया हमने इस तरह से हम दूसरा धागा यहाँ लगाएंगे दस फंदे हम रेट कलर के धागे से वुनाई करेंगे और यह धागे को हम इस तरह से फचाते जाएंगे ग्रीन कलर के धागे से कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह आठ फंदे हमने बुने अभी दो फंदे और बुनेंगे रेट कलर के धागे से यह देखिए यह नौ हो गए और यह दस फंदे यह दस फंदे हमने रेट कलर से बुने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और छे फंदे से हमने इधर साइड बॉर्डर बनाया है अब देखिए हम ग्रीन कलर से फिर उसी तरह बुनेंगे धागा सामने करके दो फंदा उल्टा बुना और फिर डबल धागा करेंगे हम यहां इस तरह से और इसे भी हम धागा सामने साइड करके ही बुनेंगे और एक फंदा हम यहां उल्टा बुने और दूसरा यह फंदा भी लास्ट फंदा भी हम उल्टा बुन लिये अब देखे सीधे साइट से हमने आपको बता दिया, अब उल्टे साइट से देखे, उल्टे साइट से हम पहला फंदा उतार लेंगे, सीधे साइट से हमने ये फंदा उतार लिया, और सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, इस तरह से सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंग तो धागा इस तरह से पलट लेंगे और इससे जो रेट कलर का है फंदा और धागा इससे मच्छी तरह से टाइट कर लेंगे और उसके बाद बुनाई करेंगे इन 10 फंदों को हम रेट कलर के धागे से ही बुनेंगे और इस पर हम इस तरह से धागा को पलटते जाएंगे हमें ग्रीन कलर के धागे को भी साथ में लेकर चलना है तो इसलिए हम धागे को इस तरह से पशाते जाएंगे हम आच देखें यह बुनने के बाद हम यहां ग्रीन कलर के धागे से आप यह जो छे फंदेya हैं हम इल्टा बुन लेंगे तीछे साइड से सभी फंदों को उल्टा बुनना है और रेट पर रेट कलर और ग्रीन पर ग्रीन कलर के धागे से बुनाई करना है इसी तरह दोट तो हम ये साइड बॉर्डर हमने आपको बता दिया ये इसी तरह बनेगा और ये जो रेट कलर का फंदा है इसे हम पांच राउंड बुनेंगे इसे हम पांच राउंड सिंपल बुनेंगे उसके बार डिजाइन डालेंगे देखे दोस्तो हमने इसे 4 round complete कर लिया है अब यह हमारा पाचवा round चल रहा है देखे पहला धागा हमने पहला फंदा हमने उतार लिया दूसरा एक फंदा हमने उल्टा बनाया उसके बाद हम डबल धागा लिये और इस तरह से पीछे से हम खीच दिये और ज्यादा टाइट नहीं खीचेंगे हम इसे उसके बाद दो फंदें हम और उल्टा बना लिए उसके बाद देखिए हम अब रेट कलर से बुनाई करेंगे यह देखिए एक फंदा हमने बुना यह हमारा छटवा राउंड चल रहा है तो यह दो फंदा हमने बुना तीन यह तीन हमने बुन लिया और यह चार पांच देखिए यह दस फंदे है तीन चार पांच छे साथ आठ नौदर यह दस फंदे है तो दस फंदों में हम आधा आध पांच इधर साइड और पांच ये फंदे हो गए तो ये पांच फंदे तीन को हमने बुन लिया और दो फंदे को हम देखे ये दो फंदे हैं दो फंदे को हम पीछे साइड से इस तरह से हम घटाएंगे इस तरह से हम इस तरह से नहीं घटाएंगे हम इसे इस तरह से घटाए गणिया और इसी तरह से हम इधर भी करेंगे दो इस तरह से घटाएंगे तो इस तरह से हमी कि जो दस फंदे की डिजाइन बनते जा रही है इसे हम घटाते चले जाएंगे लास्ट में दो फंदे बचेंगे और बाकि side design हम उसी तरह से डालेंगे आधि यenser hai मादा हमने बुना यह दूसरा भी हमने उल्टा बुना और धागा सामने करके यह दो फंदे को हम इस तरह से बुनेंगे और फिर धागा सामने किये दो फंदे हम उल्टा बुन लिए और पीछे साइड से हम पहला फंदा उतार लेंगे और रेट पर रेट कलर से और ग्रीन पर ग्रीन कलर से हम बुनाई करेंगे उल्टा बुनाई करेंगे उल्टी तरफ से देखे दोश्तों ये साइड बुनाई हमने उसी तरह से किया है जैसे हमें पहले हमने बताया आपको और देखे ये जो दस फंदे थे रेट कलर के वो घटते हुए चार फंदे बचे हैं अब हम इन्हें चार फंदों को दो फंदे बनाएंगे देखे हम फंदे हैhd इन्हें हम Days ढटा कर ये एक फंदे हमने कर दिये और जो ये फंद में है ये भी इस तरह से हमने पलट करके इसे भी हमने घटा दिया देखे ये दो फंदे बचे और ये जो आइड डिजाइन है और सिरुना बनेगा जैसा कि हम पहले बुनते चले आए हैं उसी तरह से यह बुना जाएगा और पीछे साइड से हम उसी तरह बुनेंगे रेट पर रेड और ग्रीन पर ग्रीन कलर से उल्टा पूरी बुनाई करेंगे देखे दोस्तों यह जो दस फंदे वाली डिजाइन बन रही थी रेट कलर की वो लास्ट में दो फंदे बची अब यह दो फंदों से हम दस फंदे बनाएंगे तो यह दो फंदों को हम पलटेंगे देखे जो यह इस फंदे को हम पीछे करेंगे और इस फंदे को हम आगे कर लेंगे इस तरह से फंदे को चढ़ाने के बाद हम एक फंदा सामने वाला बुन लेंगे और बुनने के बाद तीशरी जाली देखे एक दो और ये तीन जो तीशरी बुनाई है यहां से हम आठ फंदे निकालेंगे देखे इस तरह से और जहां से हमने पहला फंदा निकाला वहीं से आठ फंदे बार बार वहीं से निकलेंगे यह देखे अब धागा हमने सामने किया और यह देखे वहीं से हमने फिर से यह दूसरा फंदा निकाला ये दो फंदे हो गए और देखे धागा हमने पीछे किया ये देखे इस तरह से आठ फंदे बनाएंगे और दो फंदे हमने पहले से ही चलाई पर छोड़े हुए थे रेट कलर के तो सम्मिलकर वो दस फंदे फिर से कम्प्लीट हो जाएंगे तो देखे तीन फंदे हमने बना लिए हैं धागा हमने सामने किया और इस तरह से चार फंदे बन गए धागा हमने पीछे किया ये पांच फंदे बन गए धागा हमने सामने किया शे भंद बन गया धाग हमने पीछे किया यह जाख में दाग म nuances सामने किया देखें ये वहीं से बार-बार भंदा बन रहा है एक ही जाली से बार-बार भंदा हम बनाएंगे यह 8 फंदे मह in यह देखे, यह 8 फंदे हो गए, इस तरह से 2 फंदे और मिल करके 10 फंदे कम्प्लीट हो गए, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और एक यह 10 फंद है, इसे हम बुन लेंगे, और बाकी साइड बुनाई हम वैसे ही करेंगे, जैसा हमने किया है, यह देखे, जो फंदे हमने इधर से बढ़ाए हैं, 8 फंदे, इन्हें हम कैसे बुनेंगे, यह 10 फंदे, पहले ते दो, बच्चे हुए फंदों को लेकर 10 फंदे हो गए तो इन्हें हम देखे, तरह से देखे, हम उल्टे चार फंदे ये 6 ये 7 और ये 8 फंदे ये 9 फंदे और ये last में 10 फंदे ये 10 फंदे हमने घटाए थे और जो बढ़ा कर हमने 10 फंदे फिर से complete कर लिए और बागी ग्रीन कलर के जितने संदे हैं वो सब ग्रीन कलर से बुने जाएंगे यह देखिए अब हम सीधे साइड आ गये हैं सीधे साइड से हम आपको फिर बता दे दोस्तों इसी तरह से हम चार राउंड बुनेंगे और पाचवी राउंड में हम इसी पाचवी राउंड से हम एक एक फंदे घटाते जाएंगे बीच से पाच-पाच फंदे कर लेंगे और बीच से एक एक फंदे घटाते जाएंगे और उसके बाद फिर उसी तरह से जब दो फंदे यहां बचेंगे तो हम दो फंदो को पलट करके फिर से वहां आठ फंदे बढ़ा लेंगे तो दस फंदे फिर हो जाएंगे हम आपको बुन करक अभी दिखाते हैं देखें दोस्तों यह डिजाइन हमारी कंप्लीट हो गए यह डिजाइन इसी तरह से जैसा कि हमने आपको शुरू से बताया है और यहां आकर के आठ फंदे घट जाएंगे और फिर आठ फंदे यहां बढ़ जाएंगे और उसके बाद चार सलाई बुरने क पांचवे राउंड से यह एक-एक फंदा घटने लगा है और जब दो फंदे बचेंगे तो यहां फिर से आठ फंदे हम और बढ़ा लेंगे उसी तरह से यह डिजाइन बनता चला जाएगा और यहां साइड बॉर्डर है तो आप अपने इच्छा अनुतार दूसरा बॉर यह डिजाइन इसी तरह हमने बनाया है यह सिंगल कलर में है और इसमें देखे हमने साइड बॉर्डर दूसरा डिजाइन बनाया हुआ है तो इस तरह से दोस्तों इसे आप सिंगल कलर में भी बना सकते हैं डवल कलर में भी बना सकते हैं यदि हमारी यह डिजाइन आपको प एक अच्छी डिजाइन के साथ धन्यवाद